नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में है। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में जो असंगठित क्षेत्र के श्रमकार हैं उनको इस योजना में लोन भी मिलता है, यानी कि एक लाख से लेकर के तीन लाख रुपए तक का यहाँ पे लोन भी मिलता है। और इसके अलावा उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उनके व्यवसाय से संबंधित ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग में उनको स्टाइफंड दिया जाता है, यानी कि जितने दिन की ट्रेनिंग होती है उतने दिनों के उनके पैसे भी मिलते हैं। और औजार वगैरह खरीदने के लिए उनको सरकार से पंद्रह हजार रुपये की सहायता भी मिलती है। तो इस वीडियो में हम pm vishwakarma yojana के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, कौन कौन से व्यवसाय करने वाले लोग हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं और आवेदन कैसे करना होता है, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको इसमें लगाने होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किस किस व्यवसाय को करने वाले लोग हैं वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। तो जो असंगठित क्षेत्र के श्रमिक है वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। अभी इसमें 18 प्रकार के व्यवसाय के लोग हैं वो आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे बढ़ई का काम करने वाले हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं, यानी कि जो लकड़ी का काम करते हैं, बढ़ई का काम करते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा नाव मेकर का काम करने वाले जो नाव वगैरह बनाते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। सशस्त्र वगैरह बनाने वाले हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। लोहार का काम करने वाले जो लोहे का काम करते हैं, लोहार है वो इसमें आवेदन कर सकते हैं और बेनिफिट ले सकते हैं। इसके अलावा हथौड़ा बनाने वाले, टूल किट वगैरह बनाने वाले वो सभी आवेदन कर सकते हैं। ताला बनाने वाले जो ताला वगैरह बनाने का काम करते हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। मूर्तिकार है वो इसमें आवेदन कर सकते हैं, जो मूर्ति वगैरह बनाते हैं वो इसमें आवेदन करके और योजना का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा पत्थर का काम करने वाले जो मार्बल वगैरह का काम करते हैं या पत्थर तोड़ने का काम करते हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। सुनार का काम करने वाले आवेदन कर सकते हैं, जो सोना चांदी के आभूषण वगैरह बनाते हैं, सुनार का काम करते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा कुम्हार का काम करने वाले जो, जो मिट्टी के घड़े वगैरह बनाते हैं, कुम्हार का काम करते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। चमड़े से संबंधित काम करने वाले यानी कि जो चर्मकार है वो आवेदन कर सकते हैं। कोई फुटवियर वगैरह बनाते हैं, जूते वगैरह बनाते हैं वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा राजमिस्त्री का काम करने वाले जो चिनाई का काम करते हैं, राजमिस्त्री का काम करते हैं वो इस योजना में आवेदन करके योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके साथ साथ टोकरी बनाने वाले, दरी बनाने वाले, टाटपट्टी वगैरह बनाने वाले, झाड़ू बनाने वाले, इस प्रकार के जो व्यवसाय करते हैं, जो छोटे उद्यमी हैं वो इसमें आवेदन करके pm vishwakarma yojana के तहत लाभ ले सकते हैं। इसमें ट्रेनिंग ले सकते हैं और ट्रेनिंग के साथ स्टाइफंड का लाभ ले सकते हैं, लोन लेकर के अपना व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा जो नाई का काम करते हैं, नाई का काम करने वाले इस योजना में आवेदन करके और लाभ ले सकते हैं। डोल बनाने वाले जो गुड़िया वगैरह बनाते हैं, खिलौना वगैरह बनाते हैं वो इस योजना में आवेदन करके लाभ ले सकते हैं। मालाकार जो माला वगैरह बनाने का काम करते हैं, जैसे फूलों की माला बनाते हैं या मालाकार जो होते हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। धोबी का काम करने वाले इस योजना में आवेदन कर सकते हैं और लाभ ले सकते हैं। टेलर का काम करने वाले, दर्जी का काम करने वाले इस योजना में आवेदन करके ट्रेनिंग का लाभ ले सकते हैं और जो सरकार से फायदा मिलता है, सरकार से जो सहायता मिलती है उसका लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा जो मछली पकड़ने का जाल वगैरह बुनने का काम करते हैं वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। नेट वगैरह बनाने वाले हैं वो इस योजना में आवेदन करके लाभ ले सकते हैं। तो शुरुआती स्टेज में अभी इसमें 18 प्रकार के व्यवसाय रखे हुए हैं। जिन व्यवसायों के बारे में मैंने यहाँ पे आपको जानकारी बताई है, अगर आप इस प्रकार का व्यवसाय करते हो तो आप pm vishwakarma yojana में आवेदन करके लाभ प्राप्त कर सकते हो। इस योजना में आपको कितना लाभ मिलता है और आपको क्या करना होगा, तो pm vishwakarma yojana में सबसे पहले आपको आवेदन करना होता है। आवेदन आपका सीएससी सेंटर के माध्यम से होगा।
क्योंकि यहाँ पे जो आपका आवेदन होता है वो बायोमेट्रिक के द्वारा होता है, आपके फिंगरप्रिंट लगते हैं, बायोमेट्रिक के द्वारा आपका आवेदन होगा। तो जो आवेदक है यानी कि जो काम करने वाला है उसको खुद जाना होगा सीएससी सेंटर, उसके बायोमेट्रिक हो गए, फिंगरप्रिंट वगैरह लगेंगे और उसके बाद वहां से आवेदन होगा। आवेदन होने के बाद उनकी ट्रेनिंग होती है। यहाँ पे आपको 10 दिन से लेकर के 15 दिन की ट्रेनिंग मिलती है, यानी कि आप 10 दिन की ट्रेनिंग भी ले सकते हो, 15 दिन की ट्रेनिंग भी ले सकते हो। और ट्रेनिंग में आपको पाँच सौ रुपये, पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ करके, यानी कि प्रतिदिन आपको पाँच सौ, पाँच सौ रुपये का स्टाइफंड मिलता है। यानी कि मान लेते हैं कि आप 15 दिन की ट्रेनिंग करते हो तो आपको पाँच सौ, पाँच सौ करके पिचहत्तर सौ रुपये का स्टाइफंड भी मिलेगा। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, यानी कि आपका जो भी व्यवसाय है, मान लेते हैं आप लोहार का काम करते हो तो आपको उस प्रोफेशन से रिलेटेड एक सर्टिफिकेट मिलेगा। उस सर्टिफिकेट का आप आगे चल करके यूज कर सकते हो प्रोफेशनल कार्य के लिए। जब भी आप किसी प्रकार का व्यवसाय करना चाहते हो, अगर आपको कहीं सर्टिफिकेट की जरूरत है तो आप वो सर्टिफिकेट यूज कर सकते हो। इसके अलावा जब आप ट्रेनिंग करके कंप्लीट कर लेते हो ट्रेनिंग और आप अपना व्यवसाय करना चाहते हो तो आप लोन भी ले सकते हो। आपको 1 लाख से लेकर के 3 लाख रुपए तक का इस योजना में लोन मिलता है। लोन है वो आपको 5% ब्याज दर पे मिलता है, यानी कि कम से कम ब्याज दर पे आपको यहाँ से लोन मिलता है और बिना कोलेटरल के आपको लोन मिलता है। जब हम बैंक में जाते हैं कोई लोन लेने के लिए तो बैंक में हमारे को कोई सिक्योरिटी देनी पड़ती है, किसी न किसी चीज़ को गिरवी रखना पड़ता है या कोई गारंटर वगैरह देना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको कोई गारंटर देने की जरूरत नहीं है, कोई सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे बिना कोलेटरल के लोन मिलता है और वो भी कम से कम ब्याज दर पे लोन लेकर के आप अपना व्यवसाय वो शुरू कर सकते हो। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो आपको अपना सामान वगैरह खरीदने के लिए, यानी कि आपके टूल किट वगैरह खरीदने के लिए आपको सरकार से पंद्रह हजार रुपये की आर्थिक सहायता भी मिलती है। कुछ लोग यहाँ पे कहते हैं कि सिलाई मशीन वगैरह मिलती है, तो अगर आप टेलर का काम करते हो, दर्जी का काम करते हो, तो आपको सबसे पहले टेलर के काम करने की ट्रेनिंग मिलेगी। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलेगा और उसके बाद आपको पंद्रह हजार रुपये की सहायता मिलती है। उससे आप सिलाई मशीन खरीद सकते हो, अपना जो भी सिलाई मशीन का काम है उससे संबंधित आप उपकरण है वो खरीद सकते हो। तो इस प्रकार से इस योजना में आपको लाभ मिलता है। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना एक बहुत ही अच्छी योजना है उन सभी श्रमकारों के लिए जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमकार है। जो मैंने आपको लिस्ट बताई है, अगर आप उस लिस्ट से संबंधित काम करते हो, यानी कि जिन व्यवसायों के बारे में मैंने आपको बताया, अगर आप उनसे संबंधित कोई काम करते हो तो आप इस योजना में आवेदन करके आप सरकारी योजनाओं का लाभ प्राप्त कर सकते हो। तो ये थी जानकारी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में। ये एक बेहतरीन योजना है सरकार की और उन सभी श्रमकारों के लिए जो असंगठित क्षेत्र से आती हैं। ये सरकार की एक सबसे अच्छी योजना है और ये केंद्र सरकार की योजना है। अगर आप एलिजिबल हो तो आप इस योजना में आवेदन करके लाभ जरूर प्राप्त करें। उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से सहायता मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए अपने व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे। आप अपने जरूरतमंद दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि लोगों तक जानकारी पहुंच सके। और इस प्रकार की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.edigitalpathshala.com जरूर विजिट करें। साइट का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साइट पर कई प्रकार की गवर्नमेंट रिलेटेड स्कीम्स की जानकारी है, तो आप हमारी साइट है वो जरूर विजिट करें। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।